मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज मैं आप लोगों की सेवई की मिठाई लेकर आई हूँ। सेवई जो खाते हैं ना हम पतली वाली दूध में डालकर, उसके मिठाई बनाऊँगी। ये देखिए आप। तो चलिए आप फिर शुरू करते हैं। यदि आप लोगों को हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट भी करें हमारी रेसिपी के बारे में, ताकि हमें पता चले। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। नानी दादी के चैनल में आप लोगों का स्वागत है। ये देखिए हमने कढ़ाई रखा है। कढ़ाई में थोड़ा सा छोटा चम्मच से ना आधा चम्मच घी डाला है, घी नहीं डालेंगे इसमें। और ये सेवई है, पतली वाली सेवई है ये, तो इसे भुनी हुई सेवई है, पर फिर भी हम थोड़ा ताज़ा भून देंगे ना तो ताज़ा से हो जाएगा इसका फ्लेवर। ये देखिए ये चीनी है, खाने वाली चम्मच होता है ना, टेबल स्पून, उससे दो चम्मच चीनी है, ज़्यादा चीनी नहीं डालना, सेवई भी कम है, इसे ज़्यादा चीनी नहीं डालूँगी। और इसमें ये पानी डाल करके ना इसको हमने चीनी को गला लिया, केवल गलाया है। और ये सेवई भुन गई है, भुनी क्या भुन हो गया। अब ये देखिए इसमें ये हमने पानी डाल दिया, चीनी और पानी जो हमने किया था ना गर्म, वो डाल दिया। गैस बंद कर दिया है, पकाना नहीं है इसको। अब ऐसे इसको पानी डाल करके इसको ढक दूँगी पंद्रह मिनट के लिए। ये देखिए पंद्रह मिनट में अपने आप सेवई फूल जाएगी एकदम। तब तक इधर हम दूध गाढ़ा कर लेते हैं, जब तक सेवई हमारी फूलती है। तो ये देखिए आप, ये दूध हमारा गाढ़ा हो गया एकदम, एक लीटर दूध था, गाढ़ा हो गया। और इसमें अब हमने इलायची डाल दिया, फुल क्रीम दूध था एक लीटर, गाढ़ा हो गया जल्दी ये। अब इसमें हमने ये इलायची डाल दिया तोड़ करके, कूट करके ना, छिलका निकाल करके कूट लिया था, वो डाल दिया। और अब ये हमारा दूध भी तैयार हो गया, सेवई भी। अब इसको हम इसमें मिठाई बनाएंगे, जमाएंगे मतलब, देखिए फिर बाद में खाएंगे, पहले इसको इसमें जमाएंगे। ये पहले हमने नीचे दूध गाढ़ा डाल दिया, अब इसके ऊपर ये जो सेवई हमने भून कर और पानी, चीनी के पानी में रखी थी ना, उसको करके बना करके, अब वो इसको इसमें मैं डाल दूँगी ऊपर से। पहले गाढ़ा दूध डाला और अब ये इसमें ये डाल दूँगी ये सेवई, ठीक है। अब इसके डालने के बाद ना फिर मैं इस दूध से इसको पूरा कवर कर दूँगी, सेवई को पूरा ही ढक दूँगी। और ढक करके इसको पाँच सात मिनट के लिए छोड़ देंगे, ताकि इसका ये दूध का और ये सेवई का सारा ना इसमें आ जाए। ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट, तब ये दूध के सेवई के अंदर ना ये सारा दूध का वो गाढ़ा दूध जो है हमारा चला जाएगा, मिठाई जैसे बन जाएगा, जम जाएगा तब, ठीक है। तो ये देखिए मैं इसको सारा इसको सारा कवर कर दूँगी, ठीक। अब ये मैं तो कवर कर रही हूँ, कवर करके इसको ठंडा करूँगी दस मिनट के लिए। तब तक आप बताइए आप क्या बना रही हैं, कैसे सेवई बना रही हैं। इस बार होली में ऐसे ही सेवई बनाइए, ठीक है। तो ये देखिए हमारा दूध हो गया दस मिनट ठंडा। अब इस पर मैं ये ड्राई फ्रूट डाल रही हूँ। ये काजू है, पिस्ता है, नारियल है और किशमिश है, ये मैंने इसमें डाल दिया। आप ऐसे डाल कर बनाइए, ये बहुत अच्छा लगता है। जो हम रोज़ सेवई हर उससे बना खाते हैं ना, उससे बिल्कुल अलग है, सेवई की मिठाई जैसा लगता है। ये देखिए, देखिए ये एकदम बिल्कुल जम गया है। अगर खुले बर्तन होते हैं ना तो काट कर निकलता है। ये देखिए लग रहा है ना मिठाई जैसा एकदम। ये देखो आप, बिल्कुल मिठाई लग रहा है, ठीक है। तो आप भी इसे बनाइए, खाइए और हमें कमेंट करिए कि आपके सेवई कैसी बनी और आपने किस तरह से बनाया, ठीक है। प्लीज़ कमेंट ज़रूर किया करिए रेसिपी के बारे में। अच्छा, चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में नए रेसिपी लेकर के। नमस्कार।